आप लोग ये सोच रहे होंगे कि अगर हम गेट की प्रिपरेशन कर ले तो SSCJE भी हमारा हो जाएगा। It is not like that, इतना आसान भी नहीं है। SSCJE में जो पैटर्न है, जो तरीका है, जो क्वेश्चन का पूछने का तरीका है, वो सब अलग होता है। इस फील्ड में बहुत सारे ऐसे कॉन्सेप्ट हैं जो क्लियर नहीं किया जाता है, स्टूडेंट उसमें स्टक कर जाता है, उसके बाद उनको रटना पड़ता है। वो सब हम लोग रेक्टिफाई करने वाले हैं इसी प्लेटफॉर्म पे। अगर कंपिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो और उसमें अच्छा करना चाहते हो तो stick to the syllabus. Syllabus से हमको ना दाएं जाना है, ना बाएं जाना है, ना रिसर्च ओरिएंटेड हमको पढ़ना है, हमको सिलेबस में ही घुस के रहना है। एक बार हमने प्रीलिम्स निकाल लिया, एक बार हमने मेंस निकाल लिया, उसके बाद हम जाकर सिलेक्ट हो गए, फिर आपको जो करना है करो। तो हम यहाँ पे कोशिश जो करेंगे, हमारी जो अगर हम कूदे हैं इस फील्ड में आए हैं, तो हम ये कोशिश करेंगे कि आपका फॉर्मूला कम से कम रटना पड़े। जो भी चीज़ें हो वो लॉजिकली आप वैलिड हो और लॉजिकली आप उस चीज़ को समझ पाओ और कम फॉर्मूला आपको ज़्यादा ज़्यादा फॉर्मूला रटने की जरूरत ना पड़े। My dear student, कैसे हो? Welcome to Genique JE study channel. और आज मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूं SSCJE में power system का क्या रोल है, क्या रोड मैप रहेगा, किस तरह से आप इसकी प्रिपरेशन कर सकते हो और हमारे थ्रू कैसे कर सकते हो। लाइक अगर Genique_education की बात करें, is one of the best course अभी विजय भवा आया है, जिसमें हम लोग power system and machines Pankaj sir लेने वाले हैं और उसके बारे में आपको कंप्लीट एक रोड मैप दूंगा कि आपको किन चीज़ों पर फोकस करना है, किन चीज़ों पर नहीं। इस चीज़ को आप समझ लो और जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि बहुत चीज़ें हम लोग लाने वाले हैं। इस फील्ड में बहुत सारे ऐसे कॉन्सेप्ट हैं जो क्लियर नहीं किया जाता है, स्टूडेंट उसमें स्टक कर जाता है, उसके बाद उनको रटना पड़ता है। वो सब हम लोग रेक्टिफाई करने वाले हैं इसी प्लेटफॉर्म पे। आप बस जुड़े रहो। आज हम जो डिस्कस करेंगे वो करेंगे road map of power system according to syllabus. जो हम सिलेबस आपका SSCJE के वेबसाइट से निकाले हैं, उस सिलेबस में क्या इंपॉर्टेंट है और किस पे आपको ज़्यादा फोकस करना चाहिए, किस पे नहीं, और कैसे ये गेट एग्जाम से अलग है। आप लोग ये सोच रहे होंगे कि अगर हम गेट की प्रिपरेशन कर ले तो SSCJE भी हमारा हो जाएगा। It is not like that, इतना आसान भी नहीं है। SSCJE में जो पैटर्न है, जो तरीका है, जो क्वेश्चन का पूछने का तरीका है, वो सब अलग होता है। तो उसी को हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। जहां तक मैं रिसर्च किया हूं वो आपके साथ शेयर करूंगा। तो पीछे आप देख सकते हो, यहां पे मैं आपको power system का कुछ सिलेबस दिखा रहा हूं। इस सिलेबस को ध्यान से देखिए। जनरेशन, ट्रांसमिशन एंड डिस्ट्रीब्यूशन, यही तीन चीज SSCJE में लिखा होता है और उसके बाद उसका डिटेल आपको कौन-कौन से टॉपिक पढ़ने हैं वो टॉपिक भी लिखा हुआ है। तो ओवरऑल आप देखोगे तो यही तीन टॉपिक है, तीन चैप्टर आप बोल सकते हो, टॉपिक बोल सकते हो, जनरेशन, ट्रांसमिशन एंड डिस्ट्रीब्यूशन जो कि सिलेबस का पार्ट है। अब उसको आप डिटेल में देखोगे तो आपको पहला दिखेगा different types of power station, ये पहला टॉपिक है। उसके बाद लोड फैक्टर आपको दिख रहा है, डाइवर्सिटी फैक्टर दिख रहा है जो जनरेशन का पार्ट है, demand factor, cost of generation. तो ओवरऑल जनरेशन जो है वो डिटेल में आपका यहाँ पे स्टडी करना है। थर्मल हो गया, न्यूक्लियर हो गया, हाइड्रो हो गया, उसके अंदर कौन-कौन से एलिमेंट है, कौन-कौन से पैरामीटर है, किस चीजों का ध्यान रखना है, वो सब का आपको डिटेल में स्टडी करना है। उसके बाद interconnection of power station, कैसे हम लोग कनेक्ट करते हैं, किन चीजों का ध्यान रखते हैं, वो आपका सेकेंड टॉपिक है। उसके बाद आप देखो this one is very important, power factor improvement. ये मैं देखा हूं, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके जेई पॉइंट ऑफ व्यू से। पावर फैक्टर इंप्रूवमेंट, इसको मैं 5 स्टार में रखता हूं, ठीक है। आपको मैं कराऊंगा पूरे डिटेल में, आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है और एक भी फॉर्मूला रटना नहीं होगा। टू बी वेरी फ्रैंक, आप किसी भी चैनल को, किसी भी चैनल को विजिट कर सकते हो, पावर फैक्टर इंप्रूवमेंट में आपको ये चीज जरूर कराते हैं, P into tan phi one minus tan phi two, और उसको आप रटते रहते हो। अगर हमने P को वेरी कर दिया तो फिर आप, आपका वो फॉर्मूला वैलिड नहीं होगा, आपको आइडिया भी नहीं है, वो आपको आइडिया भी नहीं है, आप सीधे रट के लगा देते हो। अभी तक आंसर करेक्ट होता होगा, हो सकता है नेक्स्ट ईयर एग्जाम या जब भी एग्जाम हो उसमें आंसर करेक्ट ना हो, राइट। तो हम यहाँ पे कोशिश जो करेंगे, हमारी जो अगर हम कूदे हैं इस फील्ड में आए हैं तो हम ये कोशिश करेंगे कि आपका फॉर्मूला कम से कम रटना पड़े, जो भी चीजें हो वो लॉजिकली आप वैलिड हो और लॉजिकली आप उस चीज को समझ पाओ और कम फॉर्मूला आपको ज्यादा ज्यादा फॉर्मूला रटने की जरूरत ना पड़े, राइट। तो यहाँ पावर फैक्टर इंप्रूवमेंट मैं अच्छे से आपको बताऊंगा कि किस तरह से विदाउट फॉर्मूला आप सॉल्व कर सकते हो। किसी भी क्वेश्चन को ले आओ, दुनिया का किसी भी क्वेश्चन को ले आओ, मैं इसको विदाउट फॉर्मूला आपको सॉल्व करके दिखाने वाला हूं, ठीक है। उसके बाद आ जाते हैं वेरियस टाइप्स ऑफ टैरिफ। ये नया टॉपिक है, ये गेट में नहीं होता, लेकिन जेई एग्जाम में टॉप आपका टैरिफ के बारे में डिटेल स्टडी करना पड़ता है। हम लोग देख लेंगे, बेसिक चीज है, कोई बड़ी चीज नहीं है। उसके बाद देखिए टाइप्स ऑफ फॉल्ट है, सिमेट्रिकल एसिमेट्रिकल सिर्फ सिंपल में लिख दिया गया है, और इसमें सिमेट्रिकल में आप three phase short circuit fault पढ़ोगे एंड एसिमेट्रिकल में LG fault, line to ground, line to line and double LG, double LG fault, है ना। तो ये तीन चीज आप यहां पे पढ़ोगे। Short circuit current for symmetrical fault यहां पे अलग से लिख दिया गया है, तो इसको हम कवर करेंगे। और उसके बाद देखो तो अनसिमेट्रिकल फॉल्ट नहीं लिखा है, ध्यान से देखिए, टाइप्स ऑफ फॉल्ट में दो पढ़ रहे हो, अलग से लिखा है short circuit current for symmetrical fault, तो सिमेट्रिकल फॉल्ट अलग से लिखा, लेकिन अनसिमेट्रिकल फॉल्ट नहीं लिखा। आप इस चीज को समझना, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि अनसिमेट्रिकल फॉल्ट हमको पढ़ना नहीं है। जो तीन फॉल्ट है उसके जो फॉर्मूले डिराइव होते हैं उससे हम किस तरह से न्यूमेरिकल को या प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को लगाएंगे वो सब हम लोग देखेंगे। और बहुत बेसिक है यार, बहुत बेसिक, मैं बता दूंगा ना, इस फॉल्ट को इतना अच्छे से बता दूंगा कि आप आंख बंद करके इसका आंसर निकालोगे बिना राइटिंग, किसी भी लिखने की जरूरत नहीं है, सीधे आप क्वेश्चन देखोगे, डायग्राम देखोगे और आंसर निकालोगे विदाउट पेन एंड पेपर, ठीक है। तो वो सब हम आपको डिस्कस करके यहाँ पे बताएंगे, जो मेरा ट्रिक्स है वो भी आपको मैं यहाँ पे बताऊंगा। उसके बाद जो आप देख रहे हो ना, ये थोड़ा सा डिटेल एक्सप्लेनेशन है। डिटेल देखो, स्विच गियर्स एंड प्रोटेक्शन, ये जो है ये आपको थोड़ा सा अच्छे से पढ़ना है। नॉर्मली गेट में होता है क्या है कि प्रोटेक्शन का उतना ज़्यादा वेटेज नहीं होता, लेकिन SSC JE में देखो पूरे डिटेल में आपको लिखा है। रेटिंग ऑफ सर्किट ब्रेकर अच्छे से देखना है, making current, breaking current, making capacity, breaking capacity, इसके बारे में, and principle of arc extinction, arc को कैसे बुझाया जाए, आर्क क्यों आता है, किस तरह से बुझाया जाता है, क्या-क्या उसमें मेथड्स है, बाय ऑयल, यहां लिख दिया air, H oil and air, देखो तेल और हवा, इससे हम आर्क को कैसे बुझा सकते हैं, क्या-क्या मेथड है, उसमें दो ही आपको लिखा है, लेकिन मैं आपको एस एफ सिक्स भी बताऊंगा और वैक्यूम भी बताऊंगा। ये अदर ए ई जे ई एग्जाम में आपको काम आएगा। यहाँ पे डायरेक्ट आपका ऑयल एंड एयर के अलावा S F six and vacuum भी होता है, वो यहाँ पे मेंशन नहीं किया गया है, लेकिन स्टिल मेरे को बताना इसलिए पड़ेगा सो that कि आप ये दो टॉपिक में ऐसा ना हो कि एग्जाम्पल के लिए कभी कोई क्वेश्चन आ गया तो उसमें मिस कर जाओ, अ, अ, बाकी भी यही जेई एग्जाम आपके निकल जाए। उसका देखो एस एच आर सी फ्यूजेस बोला है, बहुत ईजी, फ्यूज का बेसिक होगा और वो सब हम आपको डिस्कस करेंगे। उसके बाद देखिए प्रोटेक्शन में, protection against earth leakage, over current, Buchholz relay जो ट्रांसफार्मर में यूज होता है, मर्ज प्राइस प्रोटेक्शन सिस्टम जो ट्रांसमिशन लाइन के लिए हम लोग जनरेटर एंड ट्रांसफार्मर प्रोटेक्शन के लिए यूज करते हैं। उसके बाद protection of feeders and bus bar. तो आप देखो प्रोटेक्शन पूरे डिटेल में यहां पे दिया गया है। power system वन देखो कुछ नहीं है, सीधे फॉल्ट में एक लाइन, ठीक है, दिख रहा है, लेकिन स्विच गियर एंड प्रोटेक्शन देखो तीन लाइन पूरा खींचा है अच्छे से। दैट मीन्स प्रोटेक्शन का जो रोल है SSC JE में वो बहुत ही ज्यादा होने वाला है। आप इस जगह देख सकते हो, आपको समझ में बहुत ही डिटेल में यहाँ पे हम लोग पढ़ेंगे अच्छे से, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। लाइटनिंग अरेस्टर के बारे में भी डिटेल में हम लोग देखेंगे and various transmission and distribution system भी देखेंगे। ये देखिए various transmission and distribution system, यहाँ पे आपका पूरा वो कवर होता है, performance in transmission line, corona, insulator, UG cable, ये सब जो आप पढ़ते हो डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम में वो सब आपको यहाँ पे कवर होगा। ठीक है, देखो कंडक्टर मटेरियल के बारे में पूछ रहा है, efficiency of different system cable, efficiency of different system, उसका केबल में डिफरेंट टाइप्स ऑफ केबल जो यूजी केबल पढ़ते हैं हम लोग, ओवरहेड केबल पढ़ते हैं, उसके बारे में हम लोग को यहाँ पे अच्छा से देखना है, cable rating and derating factor. तो ज़्यादा कुछ सिलेबस नहीं है, लेकिन जहां तक हमें दिख पा रहा है इस पूरे सिलेबस को अगर आप ध्यान से देखोगे, क्योंकि ये वेबसाइट मेन वेबसाइट से मैं डाउनलोड किया हूं, अगर आप ध्यान से देखोगे तो पूरे यहां से यहां तक प्रोटेक्शन ही है। मैक्सिमम वेटेज प्रोटेक्शन का है, अराउंड 50% आप कह सकते हो, 45 टू 50% प्रोटेक्शन का वेटेज है, जिसको हम लोग बहुत अच्छे से देखेंगे और एक भी फॉर्मूला नहीं रटवाऊंगा, ठीक है, एक भी नहीं। आप जब पढ़ोगे तो आपको समझ में आएगा कि हर चीज एप्टीट्यूड की तरह आपको फील होगा कि अरे बहुत आसान है, एकदम ऐसा लग रहा है लीनियर तरीके से चल, चलते जा रहा है। ठीक है, तो ये एक गो थ्रू मैं करा रहा हूं कि आपको इसी के इर्द गिर्द रहना है। देखो अगर कंपिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो और उसमें अच्छा करना चाहते हो तो stick to the syllabus. Syllabus से हमको ना दाएं जाना है, ना बाएं जाना है, ना रिसर्च ओरिएंटेड हमको पढ़ना है, हमको सिलेबस में ही घुस के रहना है। एक बार हमने प्रीलिम्स निकाल लिया, एक बार हमने मेंस निकाल लिया, उसके बाद हम जाकर सिलेक्ट हो गए, फिर आपको जो करना है करो, फिर आपको जितना रिसर्च करना है करो। हम लोग जो पढ़ने वाले हैं इस पूरे विजयी भवा बैच में इसी को पढ़ने वाले हैं डिटेल में, एक एक टॉपिक को अच्छे से पढ़ाऊंगा बहुत ही डिटेल तरीके से, और कोशिश हमारी यही रहेगी कि रटने का एक भी चीज ना दूं।
इसमें बहुत सारे ऐसे फैक्टर्स भी होंगे जो आपके डेटा होंगे, तो डेटा ओरिएंटेड तो ऑफकोर्स आपको रटना पड़ेगा कि भाई इतना वायर है तो इसकी कितनी रेटिंग होगी, वो सब तो रटना ही पड़ेगा, उसका और कोई ऑप्शन नहीं होता। लेकिन जहां तक रही बात फॉर्मूला की, तो फॉर्मूला रटाऊंगा नहीं, ये बोलूंगा ही नहीं कि ये फॉर्मूला है ना, ऐसे ही होता है, ठीक है, ऐसे ही होता है, लिख लो, नोट कर लो। डेरिवेशन से क्या मतलब? ऑफकोर्स मतलब है, जरूरत है। रीजन क्या है? क्योंकि आपको प्रीलिम्स के बाद मेंस भी निकालना है, और वहां अगर पूछ दिया कि इसको एक्सप्लेन करो तो फिर आप लटक जाओगे, क्योंकि सिर्फ प्रीलिम्स देके तो आपको जॉब नहीं मिलने वाला है, समझ पा रहे हो? तो अगर हमको एट the end हमारा गोल क्या है? हमारा गोल है कि हमको जॉब लेना है, राइट। हमारा गोल ये नहीं है कि प्रीलिम्स निकाल के बैठ जाना घर पे, हमारा एम है कि हमको जॉब लेना है। तो जॉब लेने के लिए जितना कंटेंट की जरूरत पड़ेगी उतना कंटेंट मैं आपको इसमें देने वाला हूं। तो बस आप लोग रेडी रहो, ठीक है। मैं बहुत एक्साइटेड हूं क्योंकि जेई में मैं जहां तक देखा हूं और जो मैं समझ पा रहा हूं उस हिसाब से बच्चे को थोड़ा बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होता है, है ना, सब्जेक्ट को लेकर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होता है। स्पेशली जो गेट की प्रिपरेशन करते हैं और वो जेई में आते हैं तो उनको बहुत ज़्यादा डाउट हो जाता है, क्योंकि बहुत सारे मिसप्रिंट होते हैं, बहुत सारे अप्स एंड डाउन होते हैं, बहुत सारे कॉन्सेप्ट ऐसे होते हैं जो इरेलीवेंट है, मतलब समझ में नहीं आ रहा है, बस पढ़ लो वैसा है। तो वो सब चीज़ ना हो इसलिए हम लोग आए हैं, ठीक है। और हम लोग का एक बार आप कोर्स देखना, एक बार समझोगे कोर्स को तब आइडिया होगा। विजयी भवा बैच में मैं power system लूंगा, जिसका आपको मैं पूरा एक गो थ्रू करा दिया कि क्या है, कैसे पढ़ना है, क्या नहीं पढ़ना है, ये सब। इसके अलावा कुछ भी एक्स्ट्रा आपको देखने की जरूरत नहीं। मैं इंपॉर्टेंट अगर मैं बताऊं कि कौन-कौन सा इंपॉर्टेंट है, तो एक मैं आपको पावर फैक्टर इंप्रूवमेंट बता दिया, फिर उसके बाद सर्किट ब्रेकर हो गया, एंड जो रिले है, रिले से प्रोटेक्ट कर रहे हैं वो इंपॉर्टेंट हो गया। लास्ट में जो ट्रांसमिशन एंड डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम है ये उसके बाद इंपॉर्टेंट हो गया, then केबल के बारे में इंपॉर्टेंट हो गया, एंड उसके बाद आपका जनरेशन आ जाता है, ठीक है ना। तो जनरेशन is also important, जो कि फर्स्ट टू में है, है ना। डिमांड फैक्टर, लोड फैक्टर, कैसे इसमें न्यूमेरिकल आते हैं वो सब हम लोग देखेंगे अच्छे से। तो हमारी जो प्राइमरी फोकस रहेगी, हमारी प्राइमरी फोकस रहेगी कि अगर power system से मान लो 20 मार्क्स 30 मार्क्स का सवाल आता है तो उसमें से अराउंड 90 टू 95% आप बना कर आओ, 100% करेक्ट बना के आओ। और जो भी मैं कराऊंगा उसमें आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस 100% होंगे, जितने भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस होंगे वो सब मैं ले लूंगा। तो उससे क्या होगा कि आपको जो डाउट होता है वो नहीं रहेगा। और बहुत सारे एग्जाम में आप SSC JE में देखोगे ना, तो वहां पे क्या होता है कि क्वेश्चन रिपीट भी कर जाता है, इस साल का नेक्स्ट ईयर रिपीट कर जाएगा। तो जो भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस होंगे जेई के भी होंगे, प्लस कुछ गेट के भी क्वेश्चंस होते हैं जो SSC JE में डायरेक्ट पूछ देते हैं, तो वो भी मैं फिल्टर करूंगा और आपके लिए एक best of best module ready करूंगा, फिर मैं आपसे मिलूंगा, ठीक है। तो आप लोग रेडी हो कि नहीं, एक्साइटेड हो कि नहीं, बताना कमेंट में जरूर। और power system को एकदम आसान बनाने के लिए अगर आप रेडी हो तो डेफिनेटली आप आ जाना विजयी भवा बैच में, उसके बाद वहां पे हम लोग धूम मचाएंगे।
राइट। तो इसी के साथ मैं क्लोज करता हूं। आपको आइडिया हो गया होगा कि क्या-क्या इंपॉर्टेंट है, क्या-क्या नहीं है। मिलते हैं फिर नेक्स्ट जो भी टॉपिक है आपके power system में, जब भी मैं पढ़ाने आऊँगा डे वन में प्रेजेंट रहना, बहुत मज़ा आएगा, ठीक है। फिर हम लोग वहाँ पे माहौल बनाएंगे प्रॉपर तरीके से और अच्छे से इसको कंप्लीट करेंगे सो that आप अच्छा परफॉर्म कर पाओ SSC JE में। Sohail Ansari this side, signing out.